आप देख रहे हैं जैभारत टीवी पर पहुच चुका है बाद भारत के राज्यों की करे तो इस वक्त उत्तर प्रदेश मध्यप्रदेश बिहार उत्राखंट पंजाब हर्याना हिमाचल प्रदेश चंडीगर दिल्ली के अधिकांश हिस्सों में गर्म हवाएं जुलसा रही हैं यानि एक तरह से समूचा उत्तर भारत उबल रहा है चलिए अब आपको बताते कि आकिर इस बार इतनी गर्मी क्यों पड़ रही है बहेंकर गर्मी के पीछे सबसे बड़ा असर अलनीनो का है वैग्यानिकों ने अलनीनो प्रभाव के कारण पहले ही भारत में साल भीशन गर्मी की भविश्यवानी कर दी थी अलनीनो गर्म पानी को पूरी प्रशान्त शेत्र में टांस पर कर हवा को गर्म करता है और दुनिया भर में गर्म मौसम पैदा करके वैश्विक मौसम के पैटर्न को बदल देता है अलनीनो का वरतमान चक्र 2023 में शुरू हुआ और जून 2024 तक ये चक्र जारी रहेगा अलनीनो समुद्र के तापमान को बढ़ाता है इस कारण बंगाल की खाड़ी और अरब सागर से आने वाली नम समुद्री हवाओं को रोकने वाली उच्च दबाव प्रणाली बन जाती है जब वायूमंडल में उच्च दबाव होता है तो गर्म हवा को नीचे की और धकेलत है और इसे जमीन के आसपास फंसा देता है इस कारण गर्मी की लहरे आती है अलनीनो का यह असर मांसून आने तक यूहीं बना रह सकता है ऐसे में आने वाले कुछ दिनों तक उत्तर भारत में गर्मी से छुटकारा नहीं मिलने वाला ब्यूरे रिपोर्ट जैभारत टीवी